दाग को उसने छुड़ाया। गुरु धोबी से कापड़ा गुरु रूपी धोबी के पास जाकर अपने कपड़े को उसने धोया, मन को धोया। और साहब कहते हैं, मैंने तो इस चादर को ऐसा ओढ़ा कि ज्यों कि त्यों धर दीनी, प्रकृति ने हमें जैसा दिया था मैंने वैसा लौटा दिया। मैंने इस चादर को दाग ही ना लगने दिया। अर्थात शिशु रूप में जिस प्रकार इंसान धरती पर आता है, उतनी ही पवित्रता, उतनी ही सौम्यता, उतनी ही निर्मलता, उतनी ही निष्कपटता के साथ सदगुरु कबीर कहते हैं, मैंने प्रकृति को यह चादर लौटा दिया। हम बेहोश होते गए, हमारे कर्म बिगड़ते गए। लोगों की नज़र में, संसार के नज़र में हम होश में आते गए और सदगुरु कहते हैं, नहीं, तुम बेहोश होते गए। जैसे जैसे तुम होश में आते गए, तुम्हारे कर्म बिगड़ते गए। और कोई भी कर्म तभी बिगड़ते हैं जब हम बेहोश होते हैं। एक शराबी शराब पीता है, लोग कहते हैं, कितना पी लिया, ये तो बेहोश ही हो गया। संत कहते हैं, नहीं, बेहोश नहीं हुआ है, शराब पीकर बेहोश नहीं हुआ है मेरे भाई, वो पहले बेहोश हुआ है, इसलिए शराब पिया है। होश में रहने वाला इंसान शराब की कल्पना भी कैसे कर सकता है? होश में जीने वाला आदमी शराब को छू भी कैसे सकता है? जो होश में जिएगा वो गलत कैसे बोलेगा, कैसे गलत खाएगा? जो होश में जिएगा उसे तो चारों तरफ परमात्मा का दर्शन होगा, वो कैसे गलत करेगा? वो कोई भी इस परमात्मा रूपी मंदिर, जिसे ऋषियों ने मंदिर कहा है, देह देवालय स उच्यते, या देह तो देवालय है या सिद्धालय है, ये प्रभु का मंदिर है। और इस प्रभु के मंदिर को, इस प्रभु के शिवालय को कोई गंदा कैसे कर सकता है? यदि कोई गंदा करता है, इसका मतलब है वो बेहोश है, वो होश में नहीं है। कहा है, हम बेहोश हो गए, होश जब संभाला है। <clears throat> और इसमें सहयोगी कौन बन गए? पहले से जो डूबे थे हमको भी धकेला है। जो पहले से ही बेहोश थे, जो पहले से ही इसमें डूबे थे, चोरी, हिंसा, नशा, झूठ, व्यभिचार, ये तमाम जितने दुर्गुण हैं, जो लोग पहले से इनमें लिप्त थे, उन्होंने हमें भी ढकेल दिया। जब धरती पर आए थे, इंसान की पहचान थी, लेकिन जैसे ही किसी के घर जन्म लिए, किसी न किसी जाति में बांध दिया। जो पहले से किसी जाति में बंधे थे, हमें भी बांध दिया। इंसानियत काफ़ी नहीं थी क्या? मानवता काफ़ी नहीं थी क्या? लेकिन इंसानियत कहाँ चली गई पता नहीं। कोई पूछता है तुम कौन हो, हम कोई ना कोई जाति का टाइटल लगा देते हैं। हमें ध्यान भी नहीं होता कि इन सब से ऊपर भी कुछ है और वो इंसानियत है जिस रूप में इस धरती पर हम आए। सब कुछ मिट जाएगी, जातियां मिट सकती है, संप्रदाय खत्म हो सकते हैं, लेकिन मानवता, इंसानियत रूपी जो धर्म है, पवित्रता रूपी जो धर्म है, जिसे हम प्रकारांतर से सत्य, अहिंसा, प्रेम, करुणा भी कहते हैं, ये कभी मिटेगा नहीं। लेकिन हम ऐसा करते हैं कि जिस रूप में इस धरती पर आते हैं, <clears throat> माता पिता और समाज की संगत पा करके हम उनके जैसे हो जाते हैं, उन्हीं की तरह हम हो जाते हैं। पहले से जो डूबे थे हमको भी ढकेला है। जो पहले से ही जातिवाद में डूबे थे, जो पहले से ही संप्रदायवाद में डूबे थे, जो पहले से ही भाग्य भगवानवाद में डूबे थे, हमें भी ढकेला है। वो हमें भी उसी पथ पर ले चलते हैं और धीरे-धीरे हम भी अपनी पहचान खो देते हैं और कोई ना कोई टाइटल सजावट के साथ लिखा होता है। जो लोग जाति पर प्रवचन दिए दे रहे होते हैं, व्याख्यान दे रहे होते हैं कि कोई जाति नहीं है, उनके नाम को देखें तो उसमें जाति का टाइटल बड़ा ही बड़े अक्षरों में लिखा होता है। ये स्थिति है समाज की। यदि सभी लोग निष्पक्ष हो जाएं, सिर्फ ये ख्याल रहे कि हम मानव हैं। आज तक मानवता के इस इतिहास में सभी प्रकार के मंदिर बने, लेकिन इंसानियत की कोई मंदिर हम आज तक क्यों न बना पाए? हिंदुओं के लिए मंदिर है, मुसलमानों के लिए मस्जिद है, ईसाइयों के लिए गिरजा घर है, सिखों के लिए गुरुद्वारा है, सब कुछ का मंदिर है। और अब तो जातियों का भी अलग-अलग मंदिर बन रहा है। जितनी भी जातियां हैं उन सब के अलग-अलग मंदिर निर्मित हो रहे हैं। लेकिन ऐसा कोई मंदिर ना मिला जो इंसानियत का मंदिर है जहां सब पहुंचे। अब हमें वो मंदिर निर्माण करना है जिसमें ईंट इंसानियत की हो। अब हमें वो मंदिर निर्माण करना है जिसमें चूना चरित्र का हो। हमें अब वो मंदिर निर्माण करना है जिसमें सीमेंट सत्य का हो। और जिस दिन हमने चरित्र, सत्य, इंसानियत आदि का मंदिर निर्मित कर लिया, हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। घर ही मंदिर है, जीवन ही मंदिर है, शरीर ही मंदिर है। और ऐसी व्यवस्था अगर हमने पैदा कर ली तो समझ लो कि फिर ये पंक्ति झूठी साबित हो जाएगी कि पहले से जो डूबे थे हमको भी धकेला है। फिर पहले से जो डूबे थे फिर वो डूबे शब्द खत्म हो जाएगा। लेकिन आज हम अभी डूबे हैं, हमारा समाज डूबा है तमाम तरह के, और एक दूसरे के विरोध में समाज खड़ा है। कुछ लोग राम को मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं, कुछ लोग कृष्ण को मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं, कुछ लोग शिव को मानते हैं, कुछ नहीं मानते हैं, कुछ खुदा को मानते हैं, कुछ नहीं मानते हैं, कुछ ईशा को मानते हैं, कुछ नहीं मानते हैं, कुछ भगवान को मानते हैं, नहीं मानते हैं। दोनों तरह के लोग हैं। कुछ ऐसे भी लोग हैं जो सारे पाखंड का विरोध करते हैं, अंधविश्वास का विरोध करते हैं, लेकिन वो जिन्हें अपना आइडल मानते हैं, जिन्हें अपना भगवान मानते हैं, उन्हें ही फिर उस पाखंड में बांध लेते हैं। सदगुरु कबीर ने जिन पाखंडों का खंडन किया, जिन अंधविश्वासों पर चोट किया, आज हम उन्हें ही अंधविश्वास में बांध लेते हैं। अब कबीर पंथ में भी लोग हवन करते हैं। कुछ लोग राम जी की मूर्ति के सामने प्रार्थना करते हैं, भजन गुनगुनाते हैं, अगरबत्ती दिखाते हैं, और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कहते हैं नहीं नहीं मैं तो राम को नहीं मानता, राम तो शंबुक की हत्या किए थे। वो अंबेडकर, बाबा साहेब और महात्मा बुद्ध की मूर्ति के सामने वही काम करते हैं। कुछ लोग शिव मंदिर में जाके विवाह रचाते हैं, कुछ लोग महात्मा बुद्ध के चित्र के सामने विवाह रचा लेते हैं। अंतर कुछ भी नहीं है। वो ये सोचते हैं मैं तो राम का विरोधी हूँ, मैं कृष्ण का विरोधी हूँ, लेकिन काम वही कर रहे हैं, चित्र बदल गए, संस्कार वही है, पाखंड वही है, समस्याएं वही है।
सदगुरु कबीर कहते हैं, निष्पक्ष हो के हरि भजे सोई संत सुजान, जो सब कुछ से निष्पक्ष हो जाए। कोई पूरब दिशा में खड़ा था, कोई पश्चिम खड़ा हो गया, भेद का रहा, भेद कुछ नहीं हुआ, अंतर कुछ नहीं हुआ। कोई उत्तर था, कोई दक्षिण हो गया, कोई धूप में चल रहा था, कोई छाया में चलने लगा, बात उतनी सी है, फर्क कुछ भी नहीं हुआ। कोई राग में था, कोई बैराग में चला गया। विपरीत में सारे काम चल रहे हैं। कोई मूछ रखता है, कोई नहीं रखता है। पूरब दिशा हरि को बासा, पश्चिम अल्लाह मुकामा। हिंदू पूरब पुकारते हैं, मुस्लिम पश्चिम पुकारते हैं। एक दूसरे के विपरीत हम काम करते और सोचते हैं, नहीं मैं तो उसका विरोधी हूँ, वो लोग पाखंडी हैं, मैं तो दूसरा काम कर रहा हूँ। बात पाखंड की ही है। सदगुरु कबीर की परंपरा में ये बातें।